इस्राइल और हिजबुल्ला के बीच तनाव दिन प्रदी दिन बढ़ता जा रहा है हिजबुला ने शुकरवार को इस्राइल पर 144 से ज्यादा रॉकेट हमले किये ये हमला हिजबुला के नेता हरसन नसरल्ला की ओर से इस्राइल पर बड़े पैमाने पर बंबारी का बदला लेने की कसम खाने के एक दिन बाद हुआ इसके जवाब में इसराइल ने लेबनान में हिजबुला के ठीकानों पर एयरे स्ट्राइक की जिसमें हिजबुला का टॉप कमांडर इबराहीम अखील मारा गया इसराइल ने इस खबर के पुष्टी करते हुए कहा कि उसके हवाई हमले में इबराहीम अखील मारा गया है ही मारे गए हैं इस्राइल अपने नागरिकों की सुरक्षा के लिए प्रतिबद्ध है और उनकी सुरक्षा के लिए कोई भी जरूरी कदम उठाएगा IDF के प्रवक्तार एर एड्मिरल डैनियल हगरी ने कहा कि हिजबुल्ला ने इस्राइली नागरिकों पर आठ हजार से अधिक रॉकेट, मिसाइल और विस्फोटक UAV दागे जिसमें इस आठ हजार से अधिक इस्राइली लोगों को अपने घरों से बाहर निकलने पर मजबूर होना पड़ा हिजबुल्ला को आतंगबादी संगठन बताते हुए हगरी ने कहा हिजबुल्ला एक अंतराज्टेस्तर परमानेत अप्राप आतंगबादी संगठन है यह इस्राइल, लेबनान, मध्यपूर्व और पूरी दुनिया के लोगों के लिए खत्रा है आठ अक्टूबर से हिजबुल्ला ने इस्राइली नागरिकों पर आठ हजार से अधिक रॉकेट, मिसाइल और विस्पोटक यूएवी दागे हैं जिससे साथ हजार से अधिक इस्राइली लोगों को अपने घरों से बाहर निकलने पर मजबूर होना पड़ा है आज हिजबुल्ला ने इस्राइल पर 200 से अधिक रॉकेट दागे हैं इबराहिम अक्टूबर जैसे हमले की योजना बना रहा था उसे 1983 में बेरूत में अमेरिकी दूतावास पर हमले का रूपी भी माना जाता है इसमें 241 लोगों की मौट हो गई थी तरहसल 7 अक्टूबर को हमास ने इसराइल पर एक साथ कई रौकेट दागे थे और हमला कर इसराइल इक शित्र में घुसकर हमला कर दिया था जिस तरह से इसराइल सेना हाल के दिनों में हिजबुला के खिलाफ हमलों में तेजी लाई है ऐसा लगता है कि वह हमास से युद के बाद अब हिजबुला के खिलाफ भी युद में उतरने की तयारी कर रही है इसराइली सेना के प्रवक्ता के बयान से ये भी आभास होता है कि वह हिजबुला पर और हमले कर सकती है पेजारमले के बाद भी इजराइली रक्षा मंतुरी ने कहा था कि अब ये युद्ध अगले चलर में प्रवेश कर रहा है